गाइस मेरा नाम सक्षम डोबरियाल है और ये मेरा चैनल है Nrx knowledge channel, जिसके अंतर्गत हम बातें करते हैं ड्रग्स के बारे में, नशा या फिर दवाइयाँ। तो आज मैं आ, जो चीज़ लाया हूँ वो है रिलेटेड टू क्या चीज़ है, वो चीज़ है एक फिजिशियन को कैसे डायग्नोज करना चाहिए टॉन्सिल, और टॉन्सिल में हमें क्या दवाइयाँ इस्तेमाल करनी चाहिए। इसके लिए मेरे को पढ़ने के लिए मैंने बहुत सारी बुक्स पढ़ी, डेविडसन पढ़ी, हैरिसन भी पढ़ी और बहुत सारी ऐसे बताए, खैर क्या ही है, मतलब उसका मैंने एक निचोड़ बनाया और उसकी जो निचोड़ है वो बात है कि कैसे आप Tonsillitis नाम की बीमारी को ठीक कर सकते हैं। पर सबसे पहले ये जान लें Tonsillitis होता क्या है। देखिए दोस्तों, Tonsillitis जो एक बीमारी है उसमें जो हमारे हम कहते हैं कि टॉन्सिल हमारे जो गले में एक बीमारी हुई वो क्या होती है, असलियत में हमारी जो दो लिम्फ नोड्स होती हैं गले की तरफ जो इन्फेक्शन को रोकती है, वहाँ पर क्या होता है कि हमारी इन्फ्लामेशन होती है टॉन्सिल वाले रीजन पे। अभी टॉन्सिल वाले रीजन पे क्या होता है कि दो ओवल शेप जो हमारे पैड रहते हैं टिश्यू में, वो बहुत ज़्यादा क्या हो जाते हैं, सक्रिय हो जाते हैं, वो बहुत ज़्यादा स्वेल अप हो जाते हैं और वहाँ पर दिक्कत आती है हमें कुछ भी खाने से और कुछ बोलने में या फिर कुछ भी पानी या फिर कुछ भी स्वेलो करने से बहुत दिक्कत आती है और उस जगह पर रेडनेस हो, हो रखी होती है। अगर आप आ, अपना जैसे कि आप देखेंगे उसको, मतलब कि आपने अगर इमेज देखेंगे, जैसे कि आप अपने टॉर्च ऐसे देखते हैं और अपने शीशे में देखेंगे तो उधर की साइड पे आपने देखा होगा कि रेडनेस छा रखी होती है, बहुत ज़्यादा दिक्कत आ रखी होती है। तो उस जगह के जो टॉन्सिल रीजन पे जब ये होता है, जो भी इन्फेक्शन हो रखा है, उसी को Tonsillitis कहते हैं। बिल्कुल Tonsillitis में जो टिस लगता है हर जगह, उसका मतलब होता है इन्फ्लामेशन। तो टॉन्सिल रीजन पे हुआ तो उसे Tonsillitis कहते हैं, सिंपल और साफ बात। अब जो Tonsillitis के कुछ symptoms रहते हैं वो ये रहते हैं कि इसमें जो पेशेंट रहता है वो उसमें अपने उसे स्वॉलो करने में दिक्कत आती है, उसके टॉन्सिल में इन्फेक्शन रहता है, उसके गले में दर्द रहता है, उसको कुछ भी पानी पीने में दिक्कत आती है, बोलने में भी दिक्कत आती है, तो वही बातें उसमें रहती हैं और वहाँ पर रेडनेस छाई रहती है उस एरिया में। अब मैं आपको बताऊंगा कि इसको डायग्नोज कैसे करें। ये फिजिशियन के लिए भी इंपॉर्टेंट है और फार्मासिस्ट जो भी इसे देख रहे हैं ये उनके लिए इंपॉर्टेंट है। सिंपल और साफ बात। सबसे पहली बात, बहुत लोग कंफ्यूज हो जाते हैं Tonsillitis और फेरेंजाइटिस में, दोनों एक जैसी ही बीमारी है लेकिन एक होके भी ये एक नहीं है। क्या है मैं आपको पहले पहले बता देता हूँ क्या करना है। सबसे पहले आप डॉक्टर के पास जाएंगे, डॉक्टर क्या करेगा, जो भी डॉक्टर हैं आगे बनने वाले हैं, सबसे पहले वो आपकी टॉर्च रखेंगे, जितने भी आपके आपसे मुंह में ऐसे टॉर्च रख के देखेंगे, आप अपनी जीभ बाहर निकालेंगे, वो कैसे आप डायग्नोज करना वो इंपॉर्टेंट, वो ध्यान से सुनना। सबसे पहली बात, जो टॉन्सिल रहते हैं अगर वो आपके रेड हैं, उनमें जलन बहुत हो रही है, और जो आपके टेंडर टॉन्सिलर लिम्फ नोड्स हो चुके हैं वो आपके मैंडिबल के जब एंगल पे हैं और वहाँ पर दिक्कत होना बहुत ज़्यादा शुरू हो रही है, तो उसे एक्यूट एक्यूट Tonsillitis का नाम दिया जाएगा। एक्यूट Tonsillitis में मतलब सिर्फ एक पर्टिकुलर एरिया में मैंडिबल के नीचे दिक्कत हो रही है, आपके मैंडिबल जो रहता है उसमें दिक्कत हो रही है, तो इधर की साइड पे जब वो एक पर्टिकुलर रीजन पे हो रहा है तो उसे एक्यूट Tonsillitis कहा जाता है। अगर यही दिक्कत पूरे गले में रहती है, पूरे गले में रहती है, जैसे पोस्टीरियर वॉल कह सकते हैं, तो उधर की साइड पे जो इन्फ्लामेशन हो रही है पूरी की पूरी, उसे कहते हैं एक्यूट फेरेंजाइटिस। क्योंकि जो ये फेरेनिक्स है, ये पूरे गले के नीचे जो भी ये दिक्कत रह रही है, ये दिक्कत को हम कहते हैं फेरेंजाइटिस। एक पर्टिकुलर जगह पे उन लिम्फ नोड्स में दर्द हो रहा है, पूरी जलन हो रही है, तो उसे Tonsillitis कहा जाता है। फेरेंजाइटिस और Tonsillitis में बहुत फर्क होता है।
अगर आपकी इन्फ्लामेशन बहुत रफ ग्रेन्यूल्स वहाँ पर फॉर्म हो रखे हैं पोस्टीरियर फेरेंजियल वॉल पे, मतलब पूरे एंटायर आपके गले में, तो उसे नाम दिया जाता है क्रॉनिक फेरेंजाइटिस, ठीक है। क्रॉनिक फेरेंजाइटिस जो आपकी रहती है उसमें इलाज करना बहुत ज़रूरी होता है। और अगर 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 आपने वहाँ पर कोई भी कोई वाइट पैच दिखता है आपको उसी जगह पे, कोई वाइट सा पैच आपको दिख रहा है, तो आपको थोड़ा इमरजेंसी होने की, आपको इमरजेंसी की दिक्कत होने वाली है। क्योंकि इमरजेंसी का दिक्कत मैंने इसलिए कहा क्योंकि उस थ्रॉट पे हम जब सस्पेक्ट करेंगे, कोई भी पेशेंट उसको देखेगा तो हमें मतलब पेशेंट पे जब भी हम देखेंगे, फिजिशियन देखेगा, तो इसके बहुत ज़्यादा चांसेस होते हैं कि उस पेशेंट को डिप्थीरिया नाम की बीमारी हुई है। और डिप्थीरिया का जो बैक्टीरिया, डिप्थीरिया एक बैक्टीरियल इन्फेक्शन रहता है जो कॉर्नी बैक्टीरियम डिप्थीरिया से होता है, ठीक है। तो आपको ध्यान रखना है जो फिजिशियन रहेंगे कि कैसे आपको डायग्नोज करना है एक पर्टिकुलर जगह पे। पूरा अगर गला है तो वहाँ पर क्रॉनिक फेरेंजाइटिस रहते हैं, ठीक है, मतलब अभी ग्रैन्यूल्स फॉर्म हो रखे हैं तो वहाँ पर क्रॉनिक फेरेंजाइटिस रहेगा, एक्यूट फेरेंजाइटिस कहाँ हो रहा है, और डिप्थीरिया में आपको क्या करना है, डिप्थीरिया में मोस्टली वाइट पैचेस वहाँ पर फॉर्म हुए होते हैं। अब ये जान लेते हैं कि Tonsillitis होता किन किन चीज़ों से है और इसके क्या क्या कारण रहते हैं। देखिए Tonsillitis के जो मोस्ट कारण ये रहते हैं, मोस्ट ऑफ द मैं आपको बता दूँ, सबसे पहले ये रहता है कि वायरल इन्फेक्शन होने के बाद या फिर वायरल इन्फेक्शन में भी आपको Tonsillitis, जैसे यहाँ पर आपके टॉन्सिल्स में पेन होना शुरू हो जाता है, ये वायरल भी हो सकता है। और ये मोस्टली ज़्यादातर देखा जाता है कि ये बैक्टीरियल इन्फेक्शन से देखा जाता है, जिसकी स्पीशीज होती है स्टेफाइलो ऑरियस, ठीक है। इसे पायोजेनिक बैक्टीरिया भी कहा जाता है। स्टेफाइलोकोकस जो बैक्टीरिया रहते हैं वो क्या करते हैं, वो भी टॉन्सिल में सबसे ज़्यादा मुख्य रोल प्ले करते हैं। जैसे मोस्टली एक बीमारी आपने सुनी होगी एक्ने, तो उसमें पर्टिकुलर जो बैक्टीरिया रहता है वो प्रोपिनोबैक्टीरियम एक्ने भी रहता है, और भी ऐसी स्टेफाइलोकोकस की स्पीशीज है वो भी कराती हैं, लेकिन जो टॉन्सिल्स में सबसे ज़्यादा देखी वो स्टेफाइलोकोकस की स्पीशीज ही देखी गई हैं। तो ये ये उसके रहता है कि इन कारण से आपका टॉन्सिल हो सकता है। और मैंने आपको ये बात भी बता दी कि टॉन्सिल के टाइम मतलब कभी भी आप अगर अगर ई एन टी स्पेशलिस्ट हैं तो क्या करें, तो उसके लिए आपको ध्यान से देखना है उसके गले में कि क्या है, वाइट पैचेस है, ग्रेन्यूल फॉर्मेशन है, पूरे गले में दर्द है, या फिर एक लिम्फ दो लिम्फ नोड्स में जहाँ पर रेडनेस हो रखी है, तब तो आपको इंपॉर्टेंट है कि फेरेंजाइटिस, क्रॉनिक फेरेंजाइटिस, Tonsillitis और डिप्थीरिया में फ़र्क आपको देखना आना चाहिए और उसी हिसाब से आपका ट्रीटमेंट होगा जो भी देखा जाएगा पेशेंट का होगा। अगली वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि Tonsillitis में कौन-कौन सी दवाइयां दी जाती हैं और कैसे इसका ट्रीटमेंट करा जाए। तब तक आप देखते रहिए Nrx knowledge channel। मेरा नाम सक्षम डोबरियाल।